अंतरिक्ष की सीमाए अनंत हैं और इसके रहस्य भी अता है। वेज्ञानिक लगातार बरसों से अंतरिक्ष में छिपी पहेलियों को सुलजाने की कोशिश में हैं। सबसे एहम जीवन, ऑक्सिजन और पानी की तलाश है। अभी तक कई ग्रहों पर पानी होने की उम्मीद जरूर है, लेकिन कभी पक्के सबूत नहीं मिले हैं। अब कहा जा रहा है कि पानी के अंतरिक्ष में पृत्वी की तरह ही कई बड़े समुद्र भी हो सकते हैं। सुनकर हैरानी होती है, लेकिन ऐसी कई खबरों को लेकर सोशल मीडिया पर चर्चा हो रही है। आखर अंतरिक्ष में समुद्र होनी की त्योरी कैसे आई, क्या है नई खोज, आप इस रिपोर्ट में देखे हैं। प्रित्वी की तरह ही पानी का बड़ा भंडा, जहां तक नजर जाए पानी ही पानी, क्या अंतरिक्ष में भी ऐसे समंदर की कल्पना की जा सकती है। आप कहेंगे नहीं, क्योंकि अब तक के तमाम रिसर्च में किसी भी ग्रह या उपग्रह पर मिलने की पुश्ची नहीं हो सकी है। आज तक अंतरिक्ष में कभी भी पानी के छूटे से तराब तक की तस्वीर नहीं आए, फ़र समंदर की बात ही बेमानी है। लेकिन सोचल मीडिया पर वायरल खबरों में दावा किया जा रहा है, कि अंतरिक्ष में भी समंदर है, वो भी एक नहीं, कई। प्रित्वी के तरह ही वहां समंदर है, बेहिसाब पानी है। हो सकते हैं, यानि अब तक समंदर को देखा नहीं जा सका, बस ये पता शला है, कि पानी का विशाल भंडार वहां हो सकता है। अब वग्यानी कैसा क्यों कह रहे हैं, इसे समझें। 27 उपग्रे यूरेनस का चक्कर लगा रहे हैं। टाइटेनियार ओबेरोन सबसे बड़े उपग्रे हैं। इन दोनों की भारी परस से गर्मी निकलती है। माना जग रहे हैं कि दोनों के भीतर महासागर है। वग्यानिकों का दावा है कि टाइटेनियार ओबेरोन के भीतरी गहराई में डेडियो धर्मी तत्व अपने कुछ आंतरिक पानी को पिखलाए रख सकते हैं। टाइटेनियार ओबेरोन की तुलना में ग्रह के करीब यूरिनेस के कई छोटे चंद्रमाओं को जुआरी अताप से अपनी जातर आंतरिक गर्मी मिलती है। ओबेरोन, टाइटेनियम, उम्ब्री, एरियल और मिरांडा जैसे उपग्रहों पर समुद्र होनी की उमीद है। विज्ञानिक अब इसके लिए मिशन की शुरुबात करेंगे। लेकिन फिलहाल पकेश सबूत नहीं मिले हैं। प्योर रपोर्ट, टीवेन भारतवर्श। झाल पकेश सबूत नहीं मिले हैं।